हिमाचन प्रदेश के इतियास में आज सबसे बड़ी खबर एक्सामने आई है कि तीन जो निर्दली विधायक थे देहरा से होश्यार सिंग और हमीरपूर से अशी शर्मा और नालागर सी के अलठागौर उन तीनों विधायकों ने अपना विधायक पद से इस्तीफा दे दिय है और इस वक्त हम देहरा में जो बीजेपी के नेता है रमेश द्वाला उन से बात करने ही पहुंचे है क्योंकि कहा जा रहा है कि यह तीनों विधायक जो है जो बाकी छे बागी कॉंगर्स के विधायक है नौ जगह जो चुनाव होगा उसमें इन ही के लोगों को टिकेट म चीजरे किस तरह देख रहे हैं किस तरह देख रहे हैं तीनों निर्दली भारती कंडिडे ने जो है इस्तीफा दिया है ओब भरतेउंटर परटी जोईन करने जा है ठीक है मैं सबसे पहले द्वाब का धन्यवाद करता हूँ और मैंने तु अभी अभी देखा फेस्बूक में कि जो छे बदाइक जे थे वो अनसीटेड किये हुए थे और तीन जो हैं वो ये निर्दलिया बदाइक थे और इनने भी अपना त्याग पत्तर दे करके पार्टी जोईन करने जा रहे है तो पार्टी ने जो फैसला लिया है वो कुछ सोच समझ करके ही लिया होगा नहीं ठीक है पार्टी मैं स्वागत करता हूँ इन सभी का स्वागत करता हूँ और मैं दुमल जी का जो वर्सन था उनकी जो स्टेटमेंट थी वो मैंने जो पड़ी थी तो मैं उनकी बात का समर्थन करता हूँ कि जो प्राने रिस्ट कारे करता है जिनने इस पार्टी के लिए अपना सब कुछ ही जीवन जो है वो समर्थित कर दिया और आज सरकार अभी साड़े तीन साल इसका प्रेड़ जो है वो वाकी है लेकिन इन लोगों ने क्या सोच समझ करके अपना त्याग पत्तर दिया है इसके बारे में तो संगठन जाने या ये खुद जाने इनकी क्या जो है वो बात चीता क्या वारगेनिंग जो है वो हूई है इसके बारे में मैं नहीं जानता लेकन अब अब मोदी जी के नाम पर वोट जो है वो लोग जो है आज मोदी जी का पुरे बिसव में डैंक जो है वो बज़रा है और उसी भ्याव पर ये जो है ये इन लोगों ने जब कि इनका कोई कुछ नहीं बगाड सकता था ये समझ करके जो है भो अपना त्याग पतर दिया है अब गेम जो है वो लोगों के पास है गेम करेंगे हमारे जो कारे करता है हमारे जो समाज के लोग है वो अच्छा बुरा समझ करके वो ही फैसला जो है वो लेंगे वो वो तो विस्या के गरव मैं क्या है क्या नहीं है इसके बारे मैं मैंने कह सकता कुछ भी लेकन जो भी कुछ हो रहा है जो भी कुछ हो रहा है मैं ये कहने जा रहा हूँ इस पार्टी के लिए लोग ने बड़ी त्याग तपस्या किये इसके लिए मानिया सांता कमार जी ने मानिया फ्रेम कमार दूमल जी ने ये उनका बगीच्च जो है वो हिमाच्चल प्रदेश में लगया हुआ है और इसमें आज जो है वो फल लगे हुए हैं लेकन पिछली बार भी मैं कहता रहा कि ये कुछ संगठन में कमिया थी थीं वो संगठन की कमिया जो है वो भी दूर ने की और उसमें फिर रिजल्ट आया रिजल्ट जो आया वो आप सब के सामने है तो अब जो भी होगा अब क्या होगा क्या ने होगा कितने जीतेंगे सबी जीतेंगे या फिर इनका भागे का फैसला जो है वो तो लोग ही करेंगे तो मैं ये कहने जा रहा हूं कि मेरा कोई इतराज नहीं मेरा को मुझे को गिला नहीं ठीक है उन्होंने त्याग पत्तर दिया है वो फैसला जो है वो MP की हम मदद करेंगे उनको जिदाएंगे और यहां से इस पार्लिमेंट इससे पहले भी बड़े मतों से अनुराग जी जीते और इस बार और हम इनक्रीट जो है वो कर रहे हैं कई दिनों से हम गौं में जा रहे हैं लोगों को सरकार की नितियां सारकार के कारे कमजी हैं उनके बारे में बड़े वो अब्द से और हमारा मांसमान कर रहे हैं इसलिए मैं ये कहने जा रहा हूं कि अब क्या होगा क्या नहीं होगा इसके बारे में वो विश्य के बारे में कुछ नहीं कह सकता तो क्या लग रहा है अब जैसे यहां पर खुशार सिंग आएंगे तो क्या आप उन से मिलने जाएंगे या आप से मिलने आएंगे क्या आगे रहने देखिए अगर बाटी जा बाटी उनको यहां से प्रकाशी बनाती है तो अगला आपका क्या रहेगा बात ऐसी है कि इस यार सिंग जी भफारी अदमी है उनने अपने नजरी से क्या सोचा है क्या नी सोचा है इसके बारे मैं नहीं जानता हूँ तो खुद भी उनसे पूछ ले ना अपने लेकन मैं ये जरूर कहना चाथता हूँ कि गुण दोस के आदार पर लोग जो है वो अपना बोड जो है बो डालेंगे गुण दोस दिकर के जो है बो ठीक है MP ने तो यहां पर काफी काम जों हैं वो यहां पर 2 मिलम्मेंट केभी की Eagle और भी मतलब जो है वह आनुराग जी भी मुझे थावर हमारे क्या पूरे हंदोस्तान में वह हर जगा हर मतलब स्टीट में जा करका कर पर بھی کر رہے ہیں. اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کی ان کی ان کی جو آج جو بلندیوں پہ چھو رہے ہیں. بلندیوں کو چھو رہے ہیں وہ. تو اس لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج ہندوستان کے مانچتر پر انورا جی کا نام ہے. اب شہار سنگھ جی آئیں گے. کیا بتائیں گے? کیا نہیں بتائیں گے? اس کے بارے میں تو وہ ہی بہتر جانتے ہیں. تو آپ उनसे पूचना पर आप आप जब आपको पांच साल के लिए बेजा से तो डेड़ साल में आपर गारे जाएंthonी कियों के इसके बारे में तो भी ता सकते हैं यह जो सकते हैं तो कारेकरता त्यार है बार्तींटा पार्टी का ? मैं मैंने अभी देखा कार्यकरतां से बाद चीज़ करेंगे ये तो अपना विवार है ना ये विवार उनका अच्छा होगा तो उनको दबारा फिर वो लोग जो है वो बना देंगे वह वार अगर ठीक नहीं होगा तो लोग सोच समझ करके बोट डालेंगे वो तो गुंदोस के प्रियादार पर होगा फिरे कहा जा रहा था कि जितने भी जो बागी कॉंगर्स के विदायक हैं वहां पर जो भारतियंता पार्टी के लोग हैं ब्रिष्ट नेता हैं अब जो निर्देली ये तीन विदायक इस्तीफा दिया है वहां भारतियंता पार्टी के आप भी किया है ना हमने कोई इसके बारे में अपना कोई समार्थन या विरूत जियो है वो हमएक किसी ने पूचा लेए देखेंगे तब विचार करेंगे. और आज जो अनोने फैसले किया है बो सोच सम्ज़ कर के किया होगा मैं उनको ठीक लगा होगा तो बो पर चार परसार जो क्यों है बो हमारा सेख़ाथन भी करेंगे कार्यकर्ता भी करेंगे और यह मैं नहीं कह सकता कि हर आदमी जो है बो हमारे कहने पे बोट डाल देगा अब दुनिया जो है वो बहुत और खास करके हमाचल की राजनीती जो है ये एक लग तरह की राजनीती है हमाचल की राजनीती जो है अब क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है कैसे किया है इसके बारे में वो बेतर जानते हैं हमाचल के लोग तो मैं तो ये कह रहा हूं कि मैंने मै इस बात को मासूस करता हूँ कि मैंने इस पार्टी को समर्थन दिया है मुझे के परलोबन दिये गे मैं अपने आपको भागे साली मानता हूँ कि उसके बाद जब सरकार बने इंदुमल जी मुक्रमंत्री बने तो बड़ी डॉलमेंट जो है वो यहां हमारे हमाचल पर देश म होई है अब ये जो जतना विकास हुआ है उसका क्रेडिट जो है वो अब पार्टी को मिलना चाहिए मैं तो इस इस मैं हूँ बहाद में और दूसरी बात अब हमारे जो मुक्रमंत्री हैं अब सबी के वो मुक्रमंत्री हैं तो इसलिए इसलिए वो क्या करेंगे ये कौन सा का प्रत्यासी होगा और कहां सी होगा इसके बारे मैं भी भी बिश्च आप तो नहीं गए आपकी बात नहीं है मैं जो है वो बीजे पी का समात्रक हूं और बीजे पी पार्टी जो है उसका जो निर्मान हुआ है वो मेरे और कई हमारे जो मित्तर हैं उनके स्योग से हुआ है इसलिए मैं यह नहीं कहता लेकन हमें यह सोचना चाहिए कि आज कल की तो तो परता की यह राजनिती है यह गलत ह है सोच बिचार करके सभी को सास ले करके कब जा करके फैसले जूँ है वो करने चाहिए अब ये क्या समझ करके ये फैसला किया है इसके बारे में मैं आपके आपके आपने भारती पार्टी के स्मर्थन दिया था जब निर्दली विठायक थे आप तो एक और बात कहीक कही जाती है कि आपको तदकालिंग जो मुख्यमंत्री तेरा दिनकी मुख्यमंत्री आपने ही बनाये थे अपने स्मर्थन से स्वर गी वीरवेडर्शिंग क्या उन्हों ने जिला बनाने का देरे का ओफर दिया था अपको दिया था और हमने तो ये विस्वस सूतरों से पता चला है कि हमारे मुख्वंट्री सुप्राम जी ने भी यहां पे सुखवंदर सिंसुखू जी ने भी यहां पर ऑफर जो है ती ती यहां पे फेस्बुक में और इस मीडियम में सारी बत्तें जो हैं वो लोगों ने देखी हैं और उसमें ये कहा गया था कि आप हमारा साथ समर्थम दो और हम जेरा को जिला बना देंगे और आपको मंत्री बना देंगे अब मैंने तो जो सब्द पहले बोला है अब वो वेबारी होशार सिंग की बात कर रहे हैं जो आपको ओफर मिला था 98 में 98 में तो वो तो ठीक है वो तो दो चार बात थी पोड़ बनाने की बात थी यहां जनता जायतर लोग यह कहते हैं कि अगर आप उसमें कॉंगर्स के साथ रहते बिरवदर सिंग की सरकार बनाते तो देरा जिला बन जाना था कहीं नहीं लोग आपको आपसे इस बाद से भी इस बाद से आपसे आप से कोचते हैं आपको कमी रही है आपके सामने यहां कि यहां एडी सी उनके साथ रहते थे एडी सी बठाय थे और प्रोफेसर प्रविंकमार दुमल जी ने मठाय थे और एक कॉलज की मैं तरस्ट के फ्रू जो है वो चला और आज गौर्मने ठेक उबर कर लिया वो बाकी जो है बाकी यह जो आप बात कर रहे हैं जिले की तो जिले की मैंने दिमान तो रखी पर उसके बाद हर मतलब हर जिले से जो स्टेटमेंट ने लगी लोग बिरोज करने लगे पर हमारा भी जि लागिया तो इसके बारे में तो आप राजा बीज़ बदर सिंग के साथ रहते तो क्या जिला बनता दे रहा है नहीं बात ऐसी है कि वो तो वो तो हमारा एक अकलन है नहीं यह मयासा करते हैं जब मैंने कह दिया कि मैंने समर्थन ही भी जी को क्योंकि मैं अपना पार्टी का बात में था और मैंने पार्टी को ही इस पाता दिया अब व जीर बदर को जब मैंने उनकी सरकार में मुझे मंत्री बनने का मौत की मिला तो मैंने जब रजाय नहीं कर दिया उस जब पार्टी मैं मां मंत्त remains बेजर थकी की सरसे ही मुझे मंत्तरी कर बनाया गया तो वह उस किता कोई उचते नहीं है तो आखरी आपसे स्वाल है कॉंग्रेस के पास लोग सवा के लिए केंडिडियेट नहीं मिल रहा है जो कॉंग्रेस प्रिदेश ध्यक्षा है प्रिदिवा सिंग उन्होंने भी इंकार कर दिया चनाल रेंड़ेंस की कारी करता था कही आ रहे हैं कोई बड़े निता जो हैं वो तो बड़े निता ही बताएं वो क्या मतलब वह उन्होंने सोच करके ऐसी बात कही है लेकर नहुंका संगठन लग गया हमारा संगठन लग है व्याद कि बातिता पार्टीन दो टिकटे भी डिसाइड नहीं किया है अपने मंडे की और कांगडा की तो क्या कांगणा से आप तेयारत, आपको कोई ओफर आया है? ना मैंने किसी को पोन किया, कि मैं I want to contest the election from कांगणा पार्लिमेंटरी कंसिजन्सी, और ना ही मुझे पोन आया और ना ही मैंने किसी को पोन किया, ठीक है न? तो क्या आपका स्टेंड रहेगा मैं उस तैम जब मुझे पूछेंगे जल बात करूंगा मैं अब ऐसे अनमान लगाना तो गलत है बात करूंगा जी यह हमारे साथ जो पूरु में मंत्रे हैं भारती जन्ता पार्टी के विरिस्ट नेता भी है इन्होंने जो मुझूदा घट देना है क्या नहीं करना है और अभी तक जो इनका स्टेंड है वो यह कह रहे हैं कि जब तक मैं अपने पार्टी कारे करता हूं से नहीं मिलता हूं मैं कोई बात नहीं रखोंगा ब्रजिश्व साकी निव्जेटिन देरा